अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome back to my channel, another day another interesting vlog। और यहाँ पे चल रहा था मेरा काम और मैंने कर लिया था किचन क्लीन और साथ ही और मास का है रिटन टेस्ट कल, उसकी मैं प्रिपरेशन करा रही थी। मास
Mama complete my poem.
Show me. अच्छा, आपने लिख लिया, लर्न किया कि नहीं किया?
जी। जी कर लिया।
कर लिया, वेरी गुड। कल तुम्हारा टेस्ट है ना इसका?
जी।
चलो। और ये मैंने पानी गर्म करी थी अपने और हस्बैंड के लिए। ज़्यादातर हम लोग हॉट वाटर सुबह में लेते हैं। और यहाँ पे मांस की गपशप चल रही थी और साथ साथ मैंने थोड़ी सी आपसे बात करनी थी। सबसे पहला क्वेश्चन ये आता है मेरे पास कि आप पाकिस्तानी हैं तो आप कहाँ से हैं? मैं पाकिस्तानी हूँ तो मैं कहाँ पर रहती हूँ, लोग मुझसे मिलना चाहते हैं और मुझसे पूछते भी हैं। मुझे इंस्टाग्राम पे इधर पहले भी मुझे ये मैसेजेस आते थे, लेकिन अभी अभी इधर कुछ दिनों में बहुत ज़्यादा मैसेजेस आने लगे हैं कि आप मारिया कहाँ से हैं, पाकिस्तान से, और मैं हम लोग आपसे मिलना चाहते हैं। तो मैं पाकिस्तान से नहीं हूँ सब डियरीज। पहले तो मैं ये क्लियर कर दूँ कि मैं पाकिस्तानी नहीं हूँ, मैं इंडियन हूँ। हालांकि मैं अपने वीडियो में कई दफ़ा इंडिया का जिक्र कर चुकी हूँ, लेकिन इतना ज़्यादा मैंने एक्सप्लेन नहीं किया हुआ था। तो मैं सोचा मैं आपसे ये बात ज़रूर डिस्कस करूँ कि मैं इंडियन हूँ और मैं दिल्ली से हूँ। मेरी ससुराल दिल्ली, मेरी अम्मी का घर बॉम्बे में है और हम लोग यहीं के हैं। और बस मैं कुछ लोगों को मैं पाकिस्तानी लगती हूँ, मेरे अल्फाज, लैंग्वेज और मेरे बात करने का तरीका, करने के तरीका से लेकर और मेरे कपड़े, उन लोगों को सारी चीज़ें जो है जो उन्हें पाकिस्तानी लगता है, लेकिन है मैं पाकिस्तानी नहीं हूँ। और मैं लेकिन मैं पाकिस्तानियों को बहुत ज़्यादा लाइक करती हूँ, उनका लाइफस्टाइल, उनका रहना, उनके घर, उनका बातचीत करना मुझे बहुत अच्छा लगता है। मेरे फ्रेंड सर्कल में ज़्यादातर लोग पाकिस्तानी हैं। और यहाँ बन रहा था गर्मा गर्म नाश्ता। नाश्ते में बना रही थी पराठा और पराठे के साथ में बना रही थी आलू की सब्ज़ी, जो अक्सर ही बनती रहती है क्योंकि घर में मेरे बहुत ज़्यादा सबको पसंद है और स्पेशली नाश्ते में अक्सर ही मैं बना देती हूँ। ये बिल्कुल प्लेन सब्ज़ी मैंने बनाई है, आप लोग भी बनाते होंगे, बहुत इजी सी रेसिपी है और ये बस आप क्विक में भी बना सकते हैं, लंच भी बना सकते हैं, ब्रेकफास्ट में भी बना सकते हैं। मैं ज़्यादातर ब्रेकफास्ट में बनाती हूँ। और दूसरी चीज़ ये मैं कहना चाहूँगी कि जो लोग भी मुझसे मिलना चाहते हैं, इंशाल्लाह मैं दिल्ली आऊँगी या फिर बॉम्बे में, जब भी मैं वहाँ पे स्टे करूँगी तो आप सबको ज़रूर मैं मैसेजेस दूँगी और इंस्टाग्राम पे भी, और साथ ही अपने कमेंट सेक्शन में पिन भी करूँगी कि मैं यहाँ पर आ गई हूँ। मीट एंड ग्रीट ज़रूर रखूँगी। काफ़ी सब्सक्राइबर मेरे वहाँ कर भी वहाँ पर भी हैं, दिल्ली के भी हैं और साथ ही बॉम्बे के भी हैं। तो मैं ये कहूँगी जो दिल्ली के आसपास से उनसे ज़रूर मुलाकात करूँगी जितनी मेरी कोशिश होगी। और आप सब का बहुत शुक्रिया कि आप लोग मुझे इतना ज़्यादा कंसर्न करके आप लोग मुझसे पूछते हैं और मैं सोचती हूँ कि मैं बहुत ज़्यादा लकी हूँ कि आप लोग मुझे इतना ज़्यादा लाइक करते हैं और मुझसे मिलना चाहते हैं। Thank you so much इतने सारे प्यार के लिए, इतने सपोर्ट के लिए, इतना अच्छा फीडबैक के लिए और मुझे यहाँ तक पहुँचाने के लिए। तो यहाँ पर मैंने नाश्ता हो वगैरह हो गया था, साथ ही बन गई थी मेरे लंच की प्रिपरेशन के लिए कढ़ाई। और अब यहाँ पर मैं बर्तन जो थोड़े से बचे हुए थे मैंने उसको वॉश करने थे और वॉश करने के बाद आज आपके साथ थोड़ी सी टिप्स शेयर करूँगी अपने self-care की।
अलावा आप वीडियो को टिल एंड तक देखिएगा, जिससे आपको पता चले मैं आपके साथ क्या शेयर करने वाली हूँ और आप self-care tips आप किस तरह से फॉलो कर सकते हैं और ख़ुद का ख्याल किस तरह से रख सकते हैं। छोटे छोटे टिप्स मेरी कोशिश रहेगी मैं कि मैं आपके साथ शेयर करूँ, जिस तरह मैं अपना रूटीन में करती हूँ उसी तरह मैं शेयर करना चाहूँगी। और मैं अपने चैनल पर कुछ भी फेक नहीं दिखाना चाहती, जो भी है सब रियल है। और I hope कि वीडियो आपको अच्छी लगती होगी। और बस बर्तन वगैरह मेरे क्लीन हो गए थे और साथ ही मैंने कर लेना है गैस स्टोव को क्लीन। और ये मेरा डेली का रूटीन है, इसी तरह से मैं काम करती हूँ। किचन का काम मेरा ऑलमोस्ट डन हो गया था, सारी चीज़ें क्लीन हो गई थी। अब मैं करूँगी अपने हाथ को अच्छी तरह से स्क्रब। और मैं किस कौन सा स्क्रब यूज़ करती हूँ, मैं ज़्यादातर ब्लैक सीड यूज़ करती हूँ या फिर कुकुम्बर का, इस तरह से मैं यूज़ करती हूँ, जो हमारी स्किन को बहुत ज़्यादा रिफ़्रेश रखता है और साथ ही हमारी स्किन जो है ना डल नहीं लगती, सारे डेड सेल्स निकल जाते हैं। बस इस तरह से मैं वीक में टू डेज़ थ्री डेज़ इस तरह से स्क्रब करती हूँ अपने हाथों को और इससे मेरा हाथ बहुत ज़्यादा क्लीन और बहुत सॉफ्ट हो जाता है। क्योंकि ये बर्तन वॉश करने के बाद उसमें जो हम केमिकल से बर्तन अपने वॉश करते हैं, फेरी लें या कोई भी आप ले लें, तो उससे हमारे हाथ की स्किन बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाती है, बहुत डल सी हो जाती है। तो आप इस तरह से स्क्रब करेंगे और इसके आपकी स्किन बहुत ज़्यादा शाइन करने लगती है और बहुत अच्छी हो जाती है, हेल्दी हो जाती है। तो तो आप वीक में दो दफ़ा या तीन दफ़ा ज़रूर करें अपने हैंड्स को अच्छी तरह से स्क्रब और इसे फाइव टू सिक्स मिनट अच्छी तरह से करें, उसके बाद इसे वॉश करें और बहुत अच्छी तरह से करना है, जिस तरह से हम पार्लर में करवाते हैं सेम उसी तरह से करना है। आप इतने बिजी रूटीन में हम पार्लर नहीं जा सकते या फिर कोई मसला है तो आप इसलिए ईज़िली घर में कर सकते हैं। स्क्रबर बहुत सारे मिलते हैं, आप कोई सा भी ले लें जिससे जिससे आपको लगे कि हाँ ये जो है ना हमें अच्छा रिज़ल्ट देगा, तो उसकी इंग्रेडिएंट्स आप देख लें। और ये देखें मेरा हाथ कितना साफ़ कितना क्लीन हो गया। और इसके इससे क्या होता है, हमारी स्किन बहुत अच्छी सी ना नरिश कर हो जाती है और बहुत अच्छी शाइन करने लगती है। और इसके बाद आप कोई सा भी विटामिन डी का लोशन या लिक्विड जो भी आपके पास है वो ज़रूर अप्लाई करें और वीक में टू थ्री डेज़ करें। इससे क्या होगा, आपके हाथ बहुत अच्छे सॉफ्ट से हो जाएंगे। और इसके बाद अच्छा मैंने ये लिया न्यूट्रोजीना का विटामिन डी, आपके पास जो अवेलेबल हो आप विटामिन डी ही लें, उससे क्या होगा आपके हाथ बहुत अच्छे सॉफ्ट से हो जाएंगे। वीक में टू थ्री टाइम्स करें और रिजल्ट बहुत अच्छा आएगा। दुआ में ज़रूर याद रखिएगा।